Silver Dollar नाम सुनते ही एक ऐसी फिश की छवि दिमाग में आती है जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, बहुत ज़्यादा फास्ट है। जब एक बड़े से टैंक में एक बहुत बड़ा झुंड Silver Dollar फिशेस का, एक शोल उनका जब तैरते हुए निकलता है और बिजली की तरह कौनते हुए निकलता है, तैरता है उसमें, तो वो एक अलग ही व्यू होता है। शायद यही वजह है कि Silver Dollar फिश जो है वो एक्वारिस्ट्स में, हॉबिस्ट में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि उसकी जो बिजली की तरह फुर्ती है, उसकी जो स्पीड है और झुंड में रहने की जो टेंडेंसी है, वो लोगों को बहुत पसंद आती है। अपने एक्वेरियम में एक एक्टिवनेस का एहसास होता है कि हाँ, हमारा एक्वेरियम जो है बहुत ज़्यादा एनर्जी से भरा हुआ है। हर्बीवर फिश है, लेकिन आप अगर इसको कुछ भी ऑफर करते हैं तो बड़े इजीली तरीके से खाती है। लेकिन क्या आपको एक फैक्ट पता है? एक्वेरियम ट्रेड में जितनी भी फिशेज Silver Dollar फिश करके बेची जाती हैं, उनमें से ज़्यादातर मछलियां Silver Dollar नहीं होती। चौंक गए ना आप भी? जी हाँ, ये बिल्कुल सही है। और इस वीडियो में हम इसी चीज़ को एनालाइज करेंगे कि आखिर असली Silver Dollar और जो कॉमनली हमें मिलती है उसमें आखिर फ़र्क क्या है, उनमें अंतर क्या है। तो आज के वीडियो में हम यही चीज़ देखने वाले हैं, उसी के बारे में जानने वाले हैं। अगर आपने भी अपने टैंक में Silver Dollar फिशेस रखी हुई हैं और अब आपके मन में ये संदेह पैदा हो रहा है, ये क्यूरियोसिटी पैदा हो रही है कि हाँ, मुझे भी जानना है कि जो मैंने फिश रखी हुई है क्या वो वाकई में असली डॉलर है या उसी की तरह दिखने वाली कोई एक उसकी बहरूपिया मछली है, हमशक्ल मछली है। तो जी हाँ, ये वीडियो ठीक आपके लिए है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और मैं दावा करता हूं कि एंड तक अगर आपने ये वीडियो देख लिया तो आप बिल्कुल श्योर हो जाएंगे, अच्छी तरह से पहचान पाएंगे कि आपके पास कौन सी मछली है, क्या वो रियल Silver Dollar है या उसकी कोई हमशक्ल या उसकी बहरूपिया या उसकी तरह दिखने वाली कोई और मछली है।
ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत टाइम पहले हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उन्होंने ये डिमांड की थी कि मैं Silver Dollar और जो उसकी तरह दिखने वाली मछली होती है उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊं। मैंने बहुत बार कोशिश की, लेकिन हर बार वीडियो कुछ ना कुछ वजह से बीच में ही रह जाता था। लेकिन आज फाइनली मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए अब इस सस्पेंस को ख़त्म करते हैं और देखते हैं, जानते हैं, फाइंड आउट करते हैं कि आखिर Silver Dollar और उसकी तरह दिखने वाली जो और मछली हैं उसमें क्या समानता है और कैसे हम पहचान सकते हैं कि हाँ ये असली Silver Dollar है और ये उसकी तरह सिर्फ दिखने वाली Silver Dollar. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एस टी शर्मा और आप देख रहे हैं Aqua Tech Info. तो चलिए शुरू करते हैं।
शुरू करते हैं।
Silver Dollar फिश और श्रेटमुलर mettynes दोनों एक ही फैमिली को बिलोंग करती हैं, लेकिन दोनों की स्पीशीज़ जो है वो अलग अलग है। दोनों में कुछ समानताएं हैं, लेकिन बहुत सारी असमानताएं हैं। तो चलिए इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस है वो फाइंड आउट करते हैं। पहली बात करते हैं कलर की। Silver Dollar फिश जो है वो डार्क ग्रे कलर की फ़िश है, जबकि श्रेटमुलर mettynes का जो स्किन का कलर होता है वो शाइनी सिल्वर कलर होता है। ये उन दोनों के कलर को देख के अंदाज़ा भली भांति से लगाया जा सकता है। अब बात करते हैं डॉर्सल फिन की। श्रेटमुलर mettynes का डॉर्सल फिन जो होता है वो क्लियर होता है, बड़ा होता है और ट्रायंगुलर शेप में होता है, जबकि Silver Dollar फिश का डॉर्सल फिन जो होता है छोटा होता है और उसकी टिप जो होती है वो ब्लैक होती है। डॉर्सल फिन की तरह ही एनल फिन में भी आप डिफरेंस देख सकते हैं। Silver Dollar फिश का एनल फिन जो है वो थोड़ा सा राउंडेड होता है और क्लियर होता है, जबकि श्रेटमुलर mettynes का एनल फिन थोड़ा स्ट्रेट होता है और उसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर का टिंट होता है। अगर कॉडल फिन की बात करें तो आप खुद देख सकते हैं कि Silver Dollar फिश का कॉडल फिन जो है वो थोड़ा सा सीजर शेप में है, लंबा है और उसमें थोड़ा सा ऑरेंज टिंट है, जबकि श्रेटमुलर mettynes का कॉडल फिन जो है वो थोड़ा सा चौड़ा होता है और बिल्कुल स्ट्रेट होता है और उसमें किसी भी तरह का कलर नहीं होता, क्लियर होता है। तो ये मेन डिफरेंस है इन दोनों के कॉडल फिन में।
अब बात करते हैं दोनों के साइज़ की। Silver Dollar जो है वो मेच्योर होने पर आठ इंच तक साइज़ गेन कर लेती है, जबकि श्रेटमुलर mettynes का मेच्योर साइज़ सिर्फ साढ़े पाँच इंच तक है। तो आप इन दोनों के साइज़ में बहुत बड़ा डिफरेंस देखेंगे। उसके बाद टैंक लेवल की बात करें तो Silver Dollar फिश जो है वो मिडल लेवल में रहना ज़्यादा पसंद करती है, जबकि श्रेटमुलर mettynes जो है वो मिडल में भी स्विम करती है और उसके अलावा टॉप लेयर जो है उसको भी कवर करती है। अब बात करते हैं दोनों के टेम्परामेंट की। आप क्लियर कट देख सकते हैं कि दोनों ही पीसफुल फिशेस हैं, दोनों ही ग्रुप में चलने वाली फिशेस हैं, लेकिन जो एक मेजर डिफरेंस है वो ये है कि जब आप टैंक के पास जाते हैं तो Silver Dollar फिश आपको पूरा रिस्पॉन्स करती है, वो आपको देखकर घबराती नहीं है, छुपने की कोशिश नहीं करती है, जबकि श्रेटमुलर mettynes हमेशा आदमियों को देखकर या टैंक के पास जो भी जाता है उसको देखकर उसमें लगे हुई डेकोरेशंस के पीछे छुप जाएगी। अगर उसमें प्लांट्स वगैरह लगाए हैं तो उसमें अपने आप को छुपाने की कोशिश करती है। ये सबसे बड़ा डिफरेंस है इन दोनों के बिहेवियर में, जिसको देख के आप क्लियर कट अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कौन सी फ़िश परचेज़ कर रहे हैं। इन दोनों फिशेज़ की डाइट जो है वो मेनली हर्बिवर है। दोनों ही अपने खाने में प्लांट मैटर का ज़्यादा प्रयोग करती हैं। खासकर श्रेटमुलर mettynes जो है वो उसको बहुत ज़्यादा वेजिटेबल मैटर चाहिए, जबकि Silver Dollar फिश अगर आप अपने प्लांटेड टैंक में रखेंगे तो इसका मतलब है कि जो आपके सॉफ्ट लीव्स वाले प्लांट्स हैं वो पूरी तरह से ख़तरे में हैं। दोनों फिशेज़ जो हैं वो साउथ अमेरिका में पाई जाती हैं और बेसिकली अमेज़न बेसिन को बिलोंग करती हैं। श्रेटमुलर mettynes को पहले mettynes श्रेटमुलेरी के नाम से जाना जाता था, जबकि Silver Dollar फिश को पहले माइलोसोमा अर्जेंटियम के नाम से जाना जाता था। तो ये थी कुछ समानताएं और असमानताएं Silver Dollar फिश और श्रेटमुलर mettynes. ज़्यादातर आपको एक्वेरियम ट्रेड में श्रेटमुलर्स mettynes ही देखने को मिलेगी, क्योंकि मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में असली Silver Dollar नहीं देखी है। मुझे जितनी बार भी मिली है वो श्रेटमुलर्स mettynes ही मिली है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा इस फ़िश को पहचानने में कि आप जो ख़रीद रहे हैं वो एक्चुअल में कौन सी स्पीशीज़ है, क्या वो Silver Dollar है या वो श्रेटमुलर्स mettynes है। तो अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा है तो इसको दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनकी भी ज्ञान में बढ़ोतरी हो और उनको भी इस फ़र्क का पता चल सके।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो समय पर मिलते रहें। तो मिलेंगे फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।